Hello everyone, welcome back to Jasmeet Kaur's corner. आज के इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ गाजर के हलवे की रेसिपी, जो घर में बच्चों से लेके बड़ों तक सभी का फेवरेट होता है और सर्दियों में तो स्पेशली बनाया जाता है। जितनी बार भी बनाएं उतनी बार ये यमी ही लगता है। इसके लिए हमें थोड़ी सी मोटी गाजर चाहिए होती है, जो नॉर्मल गाजर की सब्ज़ी बनाते हैं हम। तो आइए देखते हैं कैसे बनाया जाता है गाजर का हलवा। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली है दो किलो गाजर, जिसे मैंने ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया है। मोटी साइड से ग्रेट किया है मैंने, ग्रेटर में जो मोटी साइड होती है उससे। और यहाँ पे मैंने रखी है कढ़ाई, जिसमें भी मैंने कुछ भी डाला नहीं है, बस कढ़ाई को हीट करेंगे और सारी गाजर जो हमने ग्रेट की है उसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। और हाई फ्लेम पे इसको पानी सूखने तक हमें चलाते रहना है। अभी मैंने इसमें और भी कुछ ऐड नहीं करा है। सो यहाँ पे मैं इसे चलाती रहूँगी। हाई फ्लेम पे चलाइए तो जल्दी रिड्यूस होगा वाटर इसका। जब तक इसका पानी बिल्कुल रिड्यूस नहीं हो जाता तब तक हम इसमें कोई भी चीज़ ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पे लिए हैं मैंने कुछ ड्राई फ्रूट, किशमिश, काजू और बादाम। अगर आपको ज़्यादा ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं, कम पसंद है तो कम भी ले सकते हैं। जब तक इसका पानी रिड्यूस हो रहा है, और अभी मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। और यहाँ पे मैंने दूसरी कढ़ाई रख के एक चम्मच लिया है देसी घी, जिसमें मैं रोस्ट करूँगी अपने सारे ड्राई फ्रूट। एक साथ डाल दूँगी मैं सभी ड्राई फ्रूट्स को और हल्का ड्राई फ्रूट को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, जलाना नहीं है हमने ड्राई फ्रूट। आप ड्राई फ्रूट कच्चे भी डाल सकते हैं कट करके गाजर के हलवे में, लेकिन अगर आप देसी घी में रोस्ट करके डालेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा यम्मी आता है। और यहाँ पे मेरी छोटी सी एक क्लिप मिस हो गई है। देसी घी ऐड किया है मैंने गाजर के हलवे में, थोड़ा सा पानी रिड्यूस होने के बाद दो चम्मच। सो, यहाँ पे मेरे सारे ड्राई फ्रूट जो है वो रोस्ट हो गए हैं। अब इसे ठंडा होने के बाद मैं इसे बारीक चॉप कर लूँगी नाइफ़ की हेल्प से। सो, यहाँ पे ऑलमोस्ट पानी जो है वो रिड्यूस हो गया है और देसी घी डालने से गाजर के हलवे का कलर आप देख सकते हैं कितना सुंदर आ रहा है। इसमें कुछ भी मैंने कलर वगैरह किसी तरह का ऐड नहीं करा है। और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो है। थोड़ा सा भूनेंगे ताकि गाजर का कच्चापन बिल्कुल निकल जाए।
लो फ्लेम पे आप कलछी को छोड़ भी सकते हैं कढ़ाई में, तो जलेगा नहीं, लेकिन अगर हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो आपको चलाते रहना पड़ेगा कलछी को साथ साथ। सो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो स्पून और भर के देसी घी। दो दो स्पून करके मैंने इसमें तीन बार छः स्पून छोटे साइज़ के ऐड करें देसी घी के। गाजर का हलवा बना रहे हैं तो हेल्दी ऑप्शन है देसी घी, तो सर्दियों में खाया ही जाता है और टेस्टी भी बहुत लगता है गाजर के हलवे में। यहाँ पे मैं एक कटोरी भर के चीनी ऐड कर रही हूँ। मीठा अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ी देर बाद मैं इसे टेस्ट भी करूँगी, अगर मुझे कम लगा तो मैं चीनी इसमें और ऐड कर दूँगी। लेकिन चीनी तभी ऐड कीजिएगा जब हलवा आपका गर्म हो, ठंडे हलवे में चीनी ऐड मत कीजिएगा। तो चीनी भी अपना थोड़ा सा पानी रिड्यूस करती है। सो अच्छे से हमें इसे भूनेंगे लो फ्लेम पे। उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ इसमें खोया यानी कि मावा। खोया दो तरह के होते हैं, एक साबुत खोया होता है जिसे हम ग्रेट करते हैं, ये दानेदार खोया है जो ग्रेटेड ही आता है। स्पेशली हलवे में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यहाँ पे मैंने दानेदार खोया ऐड किया है इसमें। उसके बाद अच्छे से मिक्स होने के बाद मैं यहाँ पे roast roasted dry fruit add करूँगी अपने, जिसे मैंने नाइफ़ की हेल्प से बारीक बारीक चॉप कर लिया है और थोड़े से ड्राई फ्रूट मैं बचा लूँगी लास्ट में सर्व करने के लिए। और अच्छे से इसे मिलाएंगे। गैस का फ्लेम अभी भी ऑन है, लो फ्लेम पे ही बनाया है मैंने। पानी रिड्यूस होने के बाद गैस की आंच बिल्कुल भी तेज़ नहीं करेंगे। सो ऑलमोस्ट रेडी है हमारा गाजर का हलवा बनके। आइए सर्विंग प्रोसेस पे चलते हैं। बहुत ही यमी और ईजीएस्ट वे है ये हलवा बनाने का। आप इस तरह एक बार हलवा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो यहाँ पे मैं सर्व करने जा रही हूँ हलवा, और बाकी जो ड्राई फ्रूट थोड़े से बचा लिए थे मैंने वो यहाँ पे मैं इस पे ऊपर ऐड कर दूँगी। रेडी है हमारा हेल्दी गाजर का हलवा। सो आप भी ट्राई कीजिए एक बार। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. See you in next video. Bye bye.